The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
सो, फिर से एक बार शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, सुना तो आपने होगा कोरोना के चलते बहुत न्यूज में आ रही है कि ब्रेक थ्रू हो गया, दवाई मिल गई और न्यूज़ चैनल के बस चले तो वो तो पता नहीं कितनी कितनी इस पे न्यूज़ बना दे, लेकिन सच्चाई आज हम आपको बताएंगे dexamethasone स्टेरॉइड की कि भाई इससे क्या कोरोना असली में ठीक होता है या नहीं। और अगर आप गलती से कोई खुद इसके दवा ले रहे हैं तो भाई साहब ये वीडियो देख लेना और पहले वीडियो को शेयर कर लेना, लाइक कर लेना। मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. बात करेंगे dexamethasone क्या है, कब इस्तेमाल होता है, क्या रोल है, क्या उसका साइड इफेक्ट है, साइड इफेक्ट सबसे जरूरी, और सबसे जरूरी क्या कोरोना में उसका कुछ फायदा होता है कि नहीं होता है, होता है तो किसको होता है। Very very important topic, dexamethasone, sone sone. Alright, let's talk about it. So what is this medicine? Dexamethasone क्या है? Dexamethasone एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है। अगर आप स्टेरॉइड के बारे में और जानना चाहते हैं तो स्टेरॉइड के ऊपर पूरा साइंस ऑफ स्टेरॉइड वाला हमारा वीडियोस है, वो भी आप देख सकते हैं यूट्यूब पे। और यहाँ पे बात हो रही है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। Now corticosteroids ये एक नेचुरल हार्मोन है जो आपके किडनी के ऊपर टोपी नुमा ग्लैंड, एड्रीनल ग्लैंड जो किडनी के ऊपर बैठे हैं वो बनाते हैं। और ये क्या करते हैं, ये तब बनता है जब आपकी बॉडी में किसी भी प्रकार का स्ट्रेस होता है। ये एक स्ट्रेस हार्मोन है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड, कॉर्टिसोल, ये स्ट्रेस हार्मोन है, स्ट्रेस से बनता है। इसके बहुत सारे काम हैं। ये शरीर में शुगर बढ़ा देता है, आपके बॉडी के हार्ट रेट बढ़ा देता है, आपके सांस की नलियां खोल देता है, सिक्रीशंस ड्राई कर देता है, बहुत कुछ करता है। अब ये बात समझिए, ये दवा है जो उसके जैसे काम करती है। दवा कब दी जाएगी? ये तब दी जाती है, ये वो केमिकल रिप्लेस करने के लिए दी जाती है जो शरीर खुद बनाना चाहिए लेकिन नहीं बना रहा, उतना नहीं बना रहा। ये एंटी इंफ्लामेटरी है, सबसे बड़ी बात। Dexamethasone और it's a corticosteroid which is a anti inflammatory drug. और आपके शरीर में कोई भी वायरस, कोई भी बैक्टीरिया आके करता है इंफ्लामेशन, लेकिन आधी बात सुनोगे तो पूरा गुड़ गोबर हो जाएगा, क्योंकि इस तरह सुनने में तो लग रहा है कि हाँ बहुत अच्छी बात है, इसको तो हर बैक्टीरिया हर वायरस के इन्फ्लेमेशन में दे देना चाहिए, लेकिन नहीं भैया, इसके बहुत खूंखार साइड इफेक्ट है, वो बताएंगे, सुनते रहिए। अगर अद्धा सुनोगे तो बहुत गलत हो जाएगा। सो इन्फ्लामेशन तो कम करता है ये, और इसी के चलते स्वेलिंग, कहीं पे रेडनेस है, दर्द है, हीट है, तो उसमें काम आएगा स्टेरॉइड, कॉर्टिकोस्टेरॉइड, एग्जाम्पल dexamethasone और एग्जाम्पल prednisolone, राइट। बहुत सारे स्टेरॉइड्स हैं, एक दो एग्जाम्पल ये रहे। अब ये जो स्टेरॉइड है इसी कारण के वजह से, क्योंकि इन्फ्लेमेशन कम करता है, आर्थराइटिस में इस्तेमाल होता है, चमड़ी के इन्फ्लेमेशन में इस्तेमाल होता है, खून के लिए, किडनी के लिए, आई के लिए, थायराइड के लिए, इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर जैसे कोलाइटिस के लिए, सीवियर एलर्जी के लिए, आस्थमा के लिए, क्योंकि ये सारी चीजों में क्या है, चाहे एलर्जी हो, चाहे बॉडी के अंदर फॉरेन बॉडी हो, चाहे कोई इंफेक्शन हो, इन्फ्लामेशन हो रहा है, तो इन्फ्लामेशन को कंट्रोल करने के लिए शरीर खुद इसको बनाता है और हम बाहर से भी दे सकते हैं। यहां तक के कि dexamethasone कुछ प्रकार के कैंसर्स में भी दिया जा सकता है। So this medicine can be prescribe to you by a doctor. मगर ये मेडिसिन बहुत ही खतरनाक है। ये टैबलेट में आती है, मुंह से खा सकते हैं, और इसका जो सबसे बड़ा इश्यू है, प्रिकॉशंस है, साइड इफेक्ट्स है, वो नहीं समझे ना तो फिर आपके लिए घनघोर अपराध है, पाप है। खुद से तो सोचना भी नहीं है, डॉक्टर भी दे रहा है तो भी आपको समझना पड़ेगा, right. That is very very important, right. क्यों? पहली बात तो यह कि dexamethasone खाते हुए तो आपको आराम आएगा, लेकिन जब बंद करते हैं तब दिक्कत आ जाती है। Do not stop taking dexamethasone without talking to your doctor. एकदम से बंद करा, एकदम से बंद करा, स्टॉपिंग द ड्रग एब्रप्टली, भूख लगनी बंद हो जाएगी, उल्टी आएगी, चक्कर आएगा, ड्राउजीनेस हो सकता है, सर में दर्द, बुखार, जॉइंट मसल पेन, चमड़ी निकल सकती है, वेट लॉस हो सकता है। तो इसीलिए स्टीरॉइड को हमेशा टेपर करके बंद किया जाता है, स्टीरॉइड में जमा मजाक नहीं किया जाता। अगर लार्ज डोज लेने लग गए, बहुत ज्यादा लार्ज डोज लंबे समय तक लेने लग गए, तो आपको धीरे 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 कम करके बंद करना होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको याद रखना है। प्रिकॉशंस आपको लेने पड़ेंगे। अगर आप dexamethasone पे हो तो क्या होगा? अगर आप पहले से कोई और ऐसी दवाई ले रहे हो, जो आप अगर मान लो किसी चीज से एलर्जिक हो, एलर्जिक हो तो वो बताना है। अगर आप पहले से कोई ब्लड थिनर ले रहे हो, वॉरफरिन, एंटीकोएगुलेंट्स, राइट, या फिर डायूरेटिक या कोई आ, ऐसी कोई भी आप दवाई ले रहे हो तो डॉक्टर को जरूर बताएं। फंगल इन्फेक्शन में आप डॉक्टर के बाद, अगर फंगल इन्फेक्शन है आपको चमड़ी का और आपने dexamethasone लिया, फंगल इन्फेक्शन फैल जाएगा, बहुत जोरदार तरीके से बढ़ जाएगा। अगर आप किडनी, लिवर, हार्ट ट्रांसप्लांट ऐसी कोई बीमारी है, कोई प्रकार का आपको हड्डी कमजोर है, ऑस्टियोपोरोसिस है, क्योंकि dexamethasone से हड्डी और कमजोर हो जाती है लंबे समय में। अगर आपको हर्पीज जैसा इन्फेक्शन है, सीजर वाली बीमारी है, ट्यूबरकुलोसिस है, पे मेंटल डिसऑर्डर है, माइस्थीनिया ग्रेविस ऐसी कोई भी बीमारी है, तो ये बीमारियां बढ़ जाएंगी अगर आप dexamethasone लेते हैं। अगर आप प्रेग्नेंट है, ब्रेस्ट फीडिंग में है, तो भी Dexamethasone आप बिना डॉक्टर की सलाह के गलती से हाथ भी नहीं लगाना। डेंटल सर्जरी में भी dexamethasone का ध्यान रखना पड़ता है, साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अगर आप अल्सर्स हैं आपको पेट में तो भी इस तरह के dexamethasone के वजह से स्टमक अल्सर्स ज़्यादा हो जाएंगे, बढ़ सकते हैं, इंटेस्टाइन इरिटेट हो सकता है, ज़्यादा दिक्कतें आ सकती हैं। अगर आप इसके साथ मान लीजिए आपने कोई और दवाई ले ली, दारू पी ली, और ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा। सो बहुत सारे दिक्कतें हैं dexamethasone में। और खुद दवा के साइड इफेक्ट तो हम पहुंचे भी नहीं, अभी तक दवा के साइड इफेक्ट तक नहीं पहुंचे हम। दवा के साइड इफेक्ट्स आपके समझो अब क्या है। इस दवा से साइड इफेक्ट वाइज आपको बहुत सारे साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। स्टमक अपसेट हो सकता है, वॉमिटिंग पेट में जाती है, पेट को दिक्कत कर सकती है, stomach irritation, vomiting, stomach upset. इसके अलावा शरीर में जाने के बाद में डिजीनेस कर सकता है, चक्कर आ सकते हैं, नींद उड़ सकती है, आपको चौकन्ना कर देगा, रेस्टलेसनेस हो सकता है, डिप्रेशन हो सकता है, एंजाइटी हो सकता है, एक्ने हो सकता है, एक्ने तक हो सकता है। इससे हेयर ग्रोथ बढ़ सकती है, एक्ने हो सकता है, ब्रूजिंग, जल्दी आपकी चमड़ी में ब्रूजिंग हो सकती है, मेंस्ट्रुअल पीरियड बढ़ सकते हैं या खत्म हो सकते हैं, हो सकता है आने बंद हो जाए, हो सकता है खत्म। बहुत खतरनाक दवाई है। अगर आप सीरियस चीज की बात करें, आपको विजन प्रॉब्लम आ सकती है, फेस में सूजन आ सकती है, पैरों में सूजन आ सकती है, स्किन में रैश आ सकता है, कोल्ड इन्फेक्शन जैसी बीमारियां बढ़ सकती हैं, मसल वीकनेस आ सकता है, ब्लैक टारी स्टूल हो सकता है। ऐसा कुछ हुआ तो तुरंत डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। याद रखिए ये बहुत ज़्यादा डेंजरस दवाई है, इसको दूर रखिएगा। अगर आपको दी गई है बच्चों के, आ, बच्चों के रीच से इसको दूर रखना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं कि जब इतनी डेंजरस है तो इसको देते क्यों हैं? इसको देते हैं जब बॉडी में इन्फ्लामेशन इतना बढ़ जाता है। इन्फ्लामेशन मतलब पुलिस वाले, इन्फ्लामेशन का मतलब है कि पुलिस वालों के डंडे। अगर आपके शरीर में पुलिस वाले बहुत ज़्यादा डंडे बरसाने लग गए, आपके शरीर के अंदर, आपके, आपके एरिया के अंदर, आपके, आपके लोकेलिटी में पुलिस वालों की फौज आ गई और वो आर्मी वाले पुलिस वाले पानी से, फोर्स से, हर चीज़ से वो फोर्स करें तो जान माल का नुकसान होने लग जाए, तब उनको भी शांत करना पड़ता है। वैसे ही जब आपके शरीर में आपकी खुद की इम्यूनिटी आपको डैमेज कर रही है, चाहे वो जॉइंट में आर्थराइटिस कर रही है, लंग में इन्फ्लामेशन कर रही है, coronavirus में जो साइटोकाइन स्टॉर्म कर रही है जिससे कि लोग जान जाती है, जैसे हमने अपने ऑलरेडी वीडियो में समझाया हुआ है, तो उस हाइपर इम्यून रिस्पॉन्स को रोकने के लिए ये स्टीरॉइड काम आता है। उस हाइपर इम्यून रिस्पॉन्स को रोकने के लिए स्टीरॉइड आज नया दवाई नहीं निकला है, ये सालों से, हजारों सालों से काम कर रहा है ऑलरेडी। हमारे हॉस्पिटलों में लिटरली जितने भी पेशेंट आईसीयू में भर्ती होते हैं, हर दूसरे पेशेंट को स्टीरॉइड तो एक ना एक बार लगता ही है, अनलेस एंड अनटिल उसको कोई सीवियर इन्फेक्शन हो। उस इन्फेक्शन में स्टीरॉइड दोगे, इन्फेक्शन और फैल जाएगा।
वायरल इन्फेक्शन में वायरस नहीं फैलता, लेकिन बैक्टीरियल इन्फेक्शन में बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन खूंखार तरीके से फैल जाएगा, पेशेंट बचाए नहीं बचेगा। इसलिए सोच समझ के देना पड़ता है स्टीरॉयड। स्टीरॉयड को मजाक नहीं समझना है। स्टीरॉयड जानलेवा और जान बचा भी सकता है, जान ले भी सकता है, और ये हमेशा यूज होता रहता है। हमारा काम है वो यूज करना, वो सिर्फ ऐसे स्टेज में जाके यूज होता है जहां पर जरूरत हो। ये प्रिवेंशन के लिए, माइल्ड कोरोना के लिए, माइल्ड इन्फ्लामेशन के लिए नहीं इस्तेमाल किया जाता। कई लोगों को अस्थमा के लिए दिया जाता है, वो भी पंप के हिसाब से। वहां रेस्पिरेशन वाले में जाता है तो आपके खून में ना के बराबर जाता है। स्किन की बीमारियों में लगाया जाता है, ऊपर चमड़ी पे लगाया जाता है स्टीरॉइड बेस्ड क्रीम, वो भी शरीर के अंदर कम से कम जाता है, उसके ज्यादा साइड इफेक्ट नहीं है। गोली खाए के सालों सालों तक साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। ये सारे साइड इफेक्ट्स, हड्डियां कमजोर हो सकती हैं, आपके मेंस्ट्रुअल हार्मोनल प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, आपके पीरियड्स में प्रॉब्लम आ सकते हैं, आपके ग्रोथ हार्मोन, आपके टेस्टोस्टेरोन, आपके पूरे बॉडी के अंदर लिटरली डिप्रेशन हो सकते हैं, एंजाइटी डिप्रेशन हो सकते हैं। तो ये जरा भी मजाक करने वाली दवाई नहीं है, ये कोरोना का इलाज नहीं है। इससे इतना देखा गया है कि अगर तीन पेशेंट कोरोना वायरस के आईसीयू में भर्ती होते हैं और तीनों को हम कोरोना वायरस मरने की स्टेज में है कि अब मरेंगे कि कब मरेंगे, साइटोकाइन स्टॉर्म, उसमें हम जब स्टीरॉइड देते हैं तो एक को बचा सकते हैं। ये रेशियो देखा गया, कुछ लोग बच जाएंगे। तो इसीलिए इस पे स्टडी की गई और यही चीज प्रूव की गई कि हाँ ये इन्फ्लामेशन कम करता है, जो हमें पहले से पता है। इंडिया के अंदर या कह लीजिए बाहर इतना कॉमनली स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल नहीं होता जितना इंडिया के अंदर। तो इंडिया के अंदर हमें पहले से इस्तेमाल की जा रही है, करते करते रहे हैं। तो स्टेरॉइड, चाहे वो prednisolone हो, चाहे वो dexamethasone हो, चाहे वो कोई भी स्टेरॉइड हो, उसका इस्तेमाल इसी तरीके से सिर्फ ज़रूरत पड़ने पर बॉडी की हाइपर इम्यून रिस्पॉन्स को कम करने के लिए किया जाता है, चाहे वो जॉइंट पे हो, थायराइड पे हो, कहीं भी हो, चमड़ी पे हो, चाहे वो कहीं भी हो। हाइपर इम्यून सिस्टम जब हमें लगता है कि आपकी इम्यूनिटी आपको डैमेज कर रही है तो स्टीरॉइड दिया जाएगा। स्टीरॉइड को धीरे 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 करके बंद किया जाएगा और लंबे समय तक होता है स्टीरॉइड चल रहा तो लिवर, किडनी, बोन, हड्डियां, ऑस्टियोपोरोसिस, बहुत सारे मेजर साइड इफेक्ट्स होंगे, उसके लिए तैयार रहना पड़ेगा। तो गलती से भी स्टीरॉइड को खुद हाथ मत लगाइए, गलती से भी पागलपंती वाली न्यूज़ न्यूज़ मत देखिए। न्यूज़ देख रहे हो तो न्यूज़ बंद कर दीजिए, न्यूज़ वालों को कख नहीं आता, वो सिर्फ एक जगह से उठाते हैं, अपना मिर्च मसाला लगाते हैं और आपको परोस देते हैं। आपको लगता है गोलगप्पा, आप खा लेते हो, गोलगप्पा नहीं है वो, उसको खाओ मत, ठीक है। So this is all about steroids. Please share this video and follow. अगर और कोई टॉपिक आपको चाहिए तो हमें कमेंट सेक्शन पे लिख के बताएं। Thank you so much, stay connected, stay healthy.